Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम करेंगे Marketing Process. So Marketing Process में हम एक चार्ट के थ्रू करेंगे। सो, हमारा चार्ट कुछ ऐसे देख लो आप, पहले ऐसे है। ओके फ्रेंड्स, तो हम स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट जो है हमारा Marketing Process में सबसे पहले हमारा नीड्स, वांट्स एंड डिमांड। एक कस्टमर है, वो एक चीज़ क्यों खरीदने जाएगा? क्योंकि उसकी नीड है, वांट है या डिमांड है। नीड, नीड किसको कहते हैं? हिंदी में बोलें तो नीड हम एक ज़रूरत, हमारी ज़रूरत है वो चीज़। जैसे मुझे खाना खाना है, मुझे भूख लग रही है, तो मेरी ज़रूरत क्या है? नीड। मेरी नीड क्या है? मुझे खाना खाना है, तो एक रोटी, फूड मेरे लिए नीड है। फिर आता है हमारा वांट्स। वांट्स क्या है? स्पेसिफिक नीड्स ऑफ ह्यूमन। मुझे भूख लग रही है लेकिन मुझे मैगी ही खानी है, तो वो मेरी वांट है, मेरी स्पेसिफिक नीड है। डिमांड, डिमांड का मतलब मुझे पिज़्ज़ा खाना है और मेरे पास पैसे हैं उसको ख़रीदने के लिए, तो वो मेरी डिमांड है। तो Marketing Process हमारी स्टार्ट होती है हमारी ज़रूरत, इच्छा और हमारी डिमांड से। सेकंड हमारा आता है प्रोडक्ट। अगर हमारी इच्छा है, अगर हमारी नीड है, मेरी वांट है कि मुझे पिज़्ज़ा ही खाना है, तो मैं उसको ख़रीदने जाऊंगी। अगर मेरी नीड है कि नहीं मुझे एक बाइक ही ख़रीदनी है, मुझे साइकिल नहीं, मुझे एक बाइक ख़रीदनी है, तो मैं, वो मेरी वांट है, मेरे पास डिमांड है। डिमांड किसको कहेंगे? कि मैं उसके लिए पैसे दे पा रही हूँ, तो वो मेरी डिमांड है। तो प्रोडक्ट आता है हमारा, फिर हमारा प्रोडक्ट आता है। प्रोडक्ट में क्या है? टैंजिबल और इनटैंजिबल। टैंजिबल जो हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, जैसे कि गुड्स। इनटैंजिबल जिसको हम छू नहीं सकते, वो है हमारी सर्विसेज। तो प्रोडक्ट्स क्या है? हमारी सर्विसेज और गुड्स कह सकते हैं, जो कि हम कस्टमर को देते हैं ताकि उनकी नीड्स, उनकी ज़रूरत और उनकी इच्छा पूरी हो। ठीक है। फिर हमारा आता है वैल्यू। वैल्यू मीन्स उसका प्राइस कितना है, उस चीज़ का, उस प्रोडक्ट का प्राइस कितना है जो कि हम कस्टमर को दे रहे हैं। ठीक है। तो जैसे हम नीड्स लेते हैं, मान लो फॉर एग्जांपल मेरी नीड है, मेरी, मेरी वांट है कि मुझे एक बाइक चाहिए, तो मेरी वांट, मेरी अंदर से इच्छा है वो। प्रोडक्ट क्या है? बाइक। वैल्यू क्या है? मान लो उसकी वैल्यू सेवेंटी थाउजेंड है, तो वो उसकी वैल्यू हुई। ठीक है। अब हमारा आता है एक्सचेंज एंड ट्रांजैक्शंस।
एक्सचेंज क्या होता है? एक्सचेंज जैसे कि हम एक मार्केट में जाते हैं, बायर और सेलर के बीच सेलर ने प्रोडक्ट दिया, गुड्स एंड सर्विसेज दी, बायर ने उसको ख़रीदा और उसके बदले उसको पैसे दिए, तो ये हमारा एक्सचेंज हुआ। ट्रांजैक्शंस, ट्रांजैक्शंस जैसे कि एक हमारा जो कि हमारा रिकॉर्ड होता है, हमारा एक अकाउंट बनता है कि अच्छा इसने हमारा इतना ख़रीदा और हमने इसको इतना बेचा, तो हम उसको इन टर्म्स ऑफ अकाउंट हम उसको रिकॉर्ड करते हैं। तो ये हमारा एक्सचेंज एंड ट्रांजैक्शंस में आया। ठीक है फ्रेंड्स। सो, अब हमारा एक्सचेंज और ट्रांजैक्शन के बाद आता है रिलेशनशिप्स एंड नेटवर्क्स। इसमें क्या है, हमारा रिलेशनशिप से आप क्या समझते हो? रिलेशनशिप मतलब एक मार्केट में सप्लायर होता है, डिस्ट्रीब्यूटर होता है और कस्टमर होता है। सप्लायर जो प्रोडक्ट बनाता है, डिस्ट्रीब्यूटर जो मार्केट में लेके आता है, कस्टमर जिसकी सेटिस्फाई नीड्स को सेटिस्फाई करने के लिए वो अपनी चीज़ ख़रीदता है। तो रिलेशनशिप बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है ये थ्री की पार्टीज़ के बीच, और एक कस्टमर को लॉन्ग टर्म के लिए अपने पास रिटेन करने के लिए रिलेशनशिप बहुत इंपॉर्टेंट है लॉन्ग टर्म रिलेशंस के लिए। ओके, नेटवर्क, नेटवर्क कैसे हम समझ सकते हैं? जैसे एक कंपनी है और उसके शेयर होल्डर्स हैं, उसके कस्टमर्स हैं, उनके बीच एक अच्छा नेटवर्क है, वो एक अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं कि उनका प्रॉफिट बन रहा है उस तरीके से। ठीक है, तो ये हमारा हुआ नेटवर्क। फिर हमारा आता है मार्केटिंग चैनल्स। एक प्रोडक्ट है वो मार्केटिंग मार्केट में कैसे आया, through marketing channels. Different different modes हैं एक गुड्स को मार्केट में पहुंचाने के, डिफरेंट डिफरेंट चैनल्स हैं। तो ये हमारा हुआ मार्केटिंग चैनल। अब हम आते हैं हमारा इस प्रोसेस के लास्ट में टारगेट मार्केट। टारगेट मार्केट कैसे, जैसे एक स्पेसिफिक ग्रुप ऑफ कस्टमर्स, मैंने ग्रुप रख लिया कस्टमर्स का, मुझे इस ग्रुप के लिए ऐसे प्रोडक्ट बनाने एक सेलर को और इन्हीं की सेटिस्फाई करनी है नीड्स। जैसे कि एक स्पोर्ट्स पर्सन है, मैंने ग्रुप लिया कि मैं स्पोर्ट्स पर्सन के लिए ग्रुप बनाऊंगी शूज़, तो वो शूज़ मैंने एक टारगेट रख लिया कि स्पोर्ट्स पर्सन के लिए ही शूज़ हैं, तो ये मेरा एक टारगेट मार्केट हुआ फ्रेंड्स। ठीक है, तो अगर, अगर अब हम एक एग्ज़ाम्पल लें तो एग्ज़ाम्पल यही होगा, जैसे कि एक इंसान है, उसका मन हुआ कि उसको एक बाइक ख़रीदनी है, ओके, उसका डिमांड है वो, और प्रोडक्ट उसको बाइक उसने ख़रीदी, वैल्यू उसके बदले उसने पैसे दिए, वो मार्केट गया, उसने उसके बदले एक्सचेंज, वही प्रोसेस हुई, उसने अपने ख़रीदी बाइक और उसके बदले पैसे दिए। ठीक है, marketing channels, marketing channels, market में वो प्रोडक्ट आया थ्रू वेरियस मार्केटिंग चैनल्स, और टारगेट मार्केट यही स्पेसिफिक ग्रुप ऑफ कस्टमर्स के लिए वो बनाया गया है प्रोडक्ट। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा Marketing Process.